Hello, welcome to AVdeziner. मैं हूं आपका दोस्त अंकित। graphic डिजाइनिंग के इस चैनल पर आपका स्वागत है। इस टेक टॉक की सीरीज में मैं आपके लिए लाया हूं एक ऐसा गैजेट जो आपको नाइट में भी हेल्प करेगा। अगर आप भी मेरे जैसे मिड नाइट में वर्क करते हो और आपके माउस के क्लिकिंग साउंड से आपके बेड साइड पर जो सो रहा है वो डिस्टर्ब होता है, तो मैं आपके लिए एक ऐसा माउस लेकर आया हूं जो आपकी डिजाइनिंग की प्रोडक्टिविटी में भी आपको हेल्प करेगा और उसके क्लिक्स इतने साइलेंट है कि पता भी नहीं लगेगा कि आप उसको यूज भी कर रहे हो। मैं बात कर रहा हूं लॉजिटेक के mouse M double two one की। ये माउस मैं लास्ट फोर ईयर से यूज कर रहा हूं और मुझे लगता है कि ये graphic डिजाइनिंग के लिए बेस्ट माउस है, क्योंकि सबसे पहले बात ये एक wireless mouse है, तो आप इसको इजीली मूव कर सकते हो। मतलब कि अगर हम कोई वायर्ड माउस यूज करते हैं तो उसकी वायर्स जो हैं वो इतनी मैसी कर देती है हमारे सेटअप को कि हम उसको इजीली मूव नहीं कर पाते और वो वायर उसको स्ट्रेच करती है, उसको मतलब रोक कर रखती है कि हाँ आप उसको क्लिक उतना मूव ना कर पाओ हैंड को और आप उसको इजीली ड्रैग ना कर पाओ। तो wireless mouse में ये माउस मुझे बेस्ट माउस लगा। इवन मैं इससे पहले टू थ्री और डिफरेंट माउसेज यूज कर चुका हूँ, कुछ बल्कि होते हैं और कुछ लैग करते हैं। और इसकी जो माउस की लेटेंसी है वो इतनी स्मूथ है कि मुझे कभी लैग नहीं मिला। मैंने इसको मल्टीपल डिवाइसेस पे वर्क करके देखा, मैंने इस, इसको मैंने बहुत मैक और विंडोज दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम पर यूज किया है, मुझे ये माउस बेस्ट लगा। अगर मैं बात करूं ये wireless mouse है तो इसमें बैटरी बैकअप कैसे है, जो कंपनी है वो क्लेम करती है इसका एटीन मंथ्स का battery backup on a single cell. इस माउस को यूज करने के लिए हमें एक डबल ए बैटरी चाहिए होगी और लॉजिटेक कंपनी एक सिंगल सेल पर एटीन मंथ्स का बैटरी लाइफ कमिट करती है और जो कि वर्थ भी है। मतलब मैंने एक सिंगल बैटरी को more than a year use किया है और मैं इस माउस को seventeen to eighteen hours non stop use करता हूं एक सिंगल डे के अंदर। इस माउस को यूज करने के लिए आपको ब्लूटूथ की फैसिलिटी नहीं मिलती, आपको एक यू एस बी डोंगल मिलता है जिसको प्लग करके आप इस माउस की जो इसकी नेटवर्किंग है और जो इसका कम्युनिकेशन है वो यूज कर सकते हो। इस यू एस बी डोंगल को रिसीवर कहते हैं, जिसकी हेल्प से माउस के जो सिग्नल्स हैं वो आपके पी सी में इनपुट होते हैं। अगर मैं बात करूं इसके design की तो इसके इस माउस की साइड्स पर आपको आपकी थंब के लिए एक कट मिलेगा, मतलब एक शेप है, ओवल शेप है, जिसमें आप आपका जो थंब है उसका ग्रिप अच्छे से कर सकते हो। और ये माउस ज़्यादा बल्कि नहीं है, तो जिनके हाथ छोटे साइज के होते हैं, एक जो मीडियम हैंड साइज है वो इसको इजीली ग्रिप कर सकता है, इजीली होल्ड कर सकता है और इसको इजीली यूज कर सकता है। और जो इसकी क्लिकिंग है वो इतनी सॉफ्ट है कि अगर आप क्लिक भी करो तो आपको फील नहीं होगा कि आपने कोई बटन क्लिक किया है। लाइक जैसे मैं अभी आपको इसकी क्लिकिंग साउंड सुनाता हूँ, आपको हार्डली भी ये नहीं हियर हो रही होगी। और इसके कंपैरिजन अगर मैं आपको किसी दूसरे माउस की क्लिक की साउंड सुनाऊं तो उसकी क्लिक की साउंड होगी।
देखा कितना डिफरेंस है। अगर आप इस माउस को नाइट में यूज करते हो तो आपकी नेबर क्या आपको भी माउस यूज करने का जो एक्सपीरियंस होगा, जो आप इसकी साउंड्स है वो इतनी साइलेंट है कि आपको भी नहीं पता लगेगा कि आप एक माउस यूज कर रहे हो। और उसी तरह जो इसका व्हील है वो इतना सॉफ्ट है कि इसकी भी साउंड बहुत लाइट है कि आपको एक फील नहीं हो रहा कि आपने कोई स्क्रॉलिंग कर रहे हो। और वही की दूसरी साइड अगर मैं किसी और माउस की स्क्रॉलिंग की साउंड बताऊं तो नोइंग है ना। अगर आपको भी कोई ऐसा माउस चाहिए हो जिसकी क्लिकिंग साउंड भी ना हो और जो आपके डिजाइनिंग के प्रोडक्टिविटी को भी इम्प्रूव कर दे और आपके वर्क इतना सॉफ्ट कर दे कि आपको माउस यूज करने का एक्सपीरियंस एक नेक्स्ट लेवल हो, तो मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ ये माउस बेस्ट रहेगा इवन बिगिनर्स के लिए या फिर मिड लेवल designers के लिए। कितनी ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर आज भी वायर्ड माउस यूज होते हैं। You know wired mouse fast है as compare to wireless mouse, but उनकी जो आप वायर है, जो उनकी वो आपको फ्लेक्सिबिलिटी है, जो उनका वो फ्रीडम है कैरी करने का, वो जो एक्सपीरियंस है ना, वो एक बेस्ट wireless mouse में होता है। और वायरलेस पेरिफेरल्स की बात करें ना, तो जो लॉजिटेक ब्रांड है ना, ये टॉप नंबर वन पर है। मतलब इनके प्रोडक्ट्स अफोर्डेबल भी हैं और उनकी क्वालिटी बेस्ट भी है। तो अगर आप भी ये माउस बाय करना चाहते हो तो मैं इसका बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। वैसे तो ये माउस का M R P twelve hundred something है, बट नॉर्मली ऑनलाइन ये eight hundred to nine hundred की रेंज में मिल जाता है। और इन फेस्टिवल सीजन्स में ये माउस आपको five fifty to six fifty की रेंज में मिल सकता है। जब मैंने ये माउस परचेज किया था तब मुझे किसी कूपन कोड के साथ ये फाइव हंड्रेड समथिंग का मिला था। और अगर मुझे ये माउस सिक्स फिफ्टी या सेवन हंड्रेड की रेंज में मिलता है ना, तब भी ये बेस्ट माउस है, क्योंकि जितने भी wireless mouse under eight hundred है उन सब में ये बेस्ट परफॉर्म करता है। आशा करता हूँ आपको ये माउस भी अच्छा लगा होगा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूंगा एक ऐसे माउस सीरीज की जो एक प्रोफेशनल्स के लिए बेस्ट डिवाइस है। तो अगर आप प्रोफेशनल लेवल पर graphic डिजाइनिंग करते हो और अपनी प्रोडक्टिविटी को और सॉफ्ट और फास्ट करना चाहते हो, then don't forget to miss that video. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को subscribe करना मत भूलना। आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट गैजेट के साथ।